युहन्ना का प्रकाशित वाक्य तेरवा अध्याए और मैंने एक पश्यू को समुद्र में से निकलते हुए देखा जिसके दस सींग और साथ सिर थे और उसके सींगों पर दस राजमकुट और उसके सिरों पर निंदा के नाम लिखे हुए थे और जो पश्यू मैंने देखा वह चीते की नाई था और उसके पाउं भालू के से और मुह सिह कासा था और उस अजगर ने अपनी सामर्थ और अपना सिहासन और बड़ा अधिकार उसे दे दिया और मैंने उसके सिरों में से एक पर ऐसा भारी घाव लगा देखा मानो वह मरने पर है फिर उसका प्राण घ गाव अच्छा हो गया और सारी प्रत्रि के लोग उस पशु के पीछे पीछे अचंबह करते हुए चले और उन्होंने अजगर की पूजा की क्योंकि उसने पशु को अपना अधिकार दे दिया था और यह कह कर पशु की पूजा की कि इस पशु के समान कौन है, कौन उससे लड़ सकता है और बड़े बोल बोलने और निंदा करने के लिए उसे एक मुह दिया गया और उसे 42 महिने तक काम करने का अधिकार दिया गया और उसने परमेश्वर की निंदा करने के लिए मुह खोला कि उसके नाम और उसके तंबू अर्थात स्वर्ग के रहने वालों की नि और जाती पर अधिकार दिया गया और प्रत्वी के वे सब रहने वाले जिनके नाम उस मेमने की जीवन की पुस्तक में लिखे नहीं गए जो जगत की उत्पत्ती के समय से घात हुआ है उस पशु की पूजा करेंगे जिसके कान हो वे सुने जिसको कैद में पढ़ना है वे जो तलवार से मारेगा अवश्य है कि वे तलवार से मारा जाएगा पवित्र लोगों का धीरज और विश्वास इसी में है फिर मैंने एक और पशु को प्रत्वी में से निकलते ही वे देखा उसके मेमने के से दो सींग थे और वह अजगर की नाई बोलता था और यह उस पह भिले पशु की जिसका प्राण घातक घाव अच्छा हो गया था पूजा कराता था और वह बड़े-बड़े चिंधे दिखाता था यहां तक कि मनुश्यों के सामने स्वर्ग से प्रत्वी पर आग बरसा देता था और उन चिन्धो के कारण जिन्हें उस पशु के सामने दि वे जी गया है उसकी मूरत बनाओ और उसे उस पशु की मूरत में प्राण डालने का अधिकार दिया गया कि पशु की मूरत बोलने लगे और जितने लोग उस पशु की मूरत की पूजा न करें उन्हें मरवा डाले और उसने छोटे, बड़े, धनी, कंगाल, स्वतंत्र, दास सब के दहिने हाथ या उनके माथे पर एक एक छाप करा दी कि उसको छोड जिस पर छाप अर्थात उस पशु का नाम या उसके नाम का अंक हो और कोई लेन देन न कर सके ज्यान इसी में हैं जिसे बुद्धी हो वह इस पशु का अंक जोड ले क्योंकि वह मनुष्य का अंक है और उसका अंक छैसो छियासट है